जय हिंद साथियों, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा अपर निजी सचिव परीक्षा 2023 की विज्ञापन जारी कर दिया गया है, जिसमें आप भी आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए क्या क्या प्रक्रियाएं हैं, कैसे फॉर्म भरा जाएगा, परीक्षा के कितने चरण हैं, शैक्षिक योग्यता क्या है, आयु सीमा क्या है और स्नातक के साथ साथ और कौन कौन सी योग्यता आपके पास होनी चाहिए, आप किन किन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं, टाइपिंग के साथ साथ और किस चीज की जरूरत है, इस वीडियो के अंदर सभी चीजों पर डिस्कस करेंगे। पूरे विज्ञापन को भी पढ़ेंगे और इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, जो संपूर्ण पीडीएफ है जो आयोग के द्वारा जारी किया गया है। फिलहाल कुछ महत्वपूर्ण बिंदु है जिस पर हम लोग बात कर लेंगे। अगर इस पर देखा जाए, इसमें हम कौन कौन आवेदन कर सकता है, योग्यता क्या होगा, वेतनमान क्या होगा, चयन की प्रक्रिया क्या होगी, पाठ्यक्रम क्या होगा, स्नातक के साथ क्या जरूरी है, आयु में छूट सीमा क्या है, मतलब आयु सीमा में छूट यहाँ पे उल्टा हो गया है। संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। इसमें हम लोग संपूर्ण बातों को पढ़ने जा रहे हैं, समझने जा रहे हैं। इसमें कुछ जो मूल मूल बातें हैं, अपर निजी सचिव परीक्षा जो होनी है, इसमें ऑनलाइन आवेदन जो प्रारंभ तिथि है 19 तारीख से, मतलब आवेदन शुरू हो चुकी है। तो आवेदन करने से पहले आपके लिए OTR जरूरी है, वन टाइम रजिस्ट्रेशन आपके लिए जरूरी है। OTR registration करने का, अभी तक आपने OTR नहीं रजिस्ट्रेशन किया है तो 72 घंटे पहले, मतलब रजिस्ट्रेशन OTR करने के 72 घंटे के बाद आप आवेदन कर पाएंगे। इस पर भी मैं डिस्कस करूंगा ये OTR क्या है और पूरी बात इस पर मैं क्लियर करने जा रहा हूं। ऑनलाइन आवेदन स्वीकार करने अंतिम तिथि क्या है, 19/10, माने इसमें आवेदन करने की एक महीने का समय है, माने 19 सितंबर से लेकर 19 अक्टूबर तक आप आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन परीक्षा शुल्क बैंक में जमा करने की तिथि भी 19 तारीख, मतलब एक महीना तक इसमें आवेदन किया जा सकता है। OTR करने के साथ साथ आवेदन आप कर पाएंगे। इसकी संपूर्ण विज्ञप्ति क्या है उस पर हम प्रकाश डालते हैं, मतलब उस विज्ञप्ति की तरफ चलते हैं। इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अपने सभी साथी मित्रों को वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ताकि आपके सभी साथी मित्रों तक ये वीडियो पहुंच जाए। और अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को सबसे पहले लाइक करके, अब देखिए ये संपूर्ण विज्ञप्ति है, हो सकता है आपको साफ स्पष्ट न दिखाई दे रही हो, इसे जूम कर कर इसके सभी एक एक पहलुओं के बारे में बताएंगे। वीडियो थोड़ा सा बड़ा होगा, लेकिन वीडियो के अंत तक आप बने रहेगा। अगर आप चाहते हैं कि आप इसे सिलेक्शन के तौर पर पढ़ रहे हैं तो वीडियो आपके काफी काम का होने जा रहा है, और जब आपको लगता है कि वीडियो काम का है तो इस पर भी आपको साथ बने रहना होगा। अगर हम इसमें बात करें एक एक करके, तो सबसे पहले इसमें OTR के बारे में है। अब इसमें देखते हैं OTR में क्या क्या, इसको जूम में करता हूँ, इसकी PDF आपको टेलीग्राम पर है, ठीक है। एक एक करके सभी जानकारी को हम लोग फोकस करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले अगर हम बात करें तो ऑनलाइन आवेदन करने से पहले जो भी अभ्यर्थी हैं उन्हें OTR registration करना होगा। इसको कह सकते हैं वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना होगा। OTR number प्राप्त करना अनिवार्य है, माने बिना OTR के आप फॉर्म आवेदन नहीं कर पाएंगे। OTR number के अभाव में ऑनलाइन आवेदन सबमिट नहीं किया। अगर आपके पास OTR number नहीं है तो आवेदन नहीं हो पाएगा। मतलब अगर आपके पास OTR है ठीक है, नहीं तो पहला काम आपको OTR पर रजिस्ट्रेशन करना जरूरी है। नीचे से गया, ठीक है। आगे हम देखते हैं, ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने OTR number प्राप्त नहीं किया है वे ऑनलाइन आवेदन करने के 72 घंटे पूर्व आयोग की जो वेबसाइट है उससे OTR number प्राप्त कर लें। माने अगर आपने अभी तक OTR registration नहीं किया है तो ऑनलाइन आवेदन करने से 72 घंटे पहले आप OTR, मतलब OTR registration करने के 72 घंटे के बाद आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पे ये बात साफ स्पष्ट हो गया। अब दूसरी जो चीज है, यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि अगर आप अपूर्ण ऑनलाइन आवेदन पत्र निरस्त कर दिए जाएंगे। यहाँ पे है किसी भी स्तर परीक्षा यदि तथ्य प्रकाश में आता, मतलब अगर आपके द्वारा कोई भी गलत जानकारी दी जाती है, आपने फॉर्म में अगर कोई गलत जानकारी देते हैं, अगर जब भी प्रकाश में आता है, मतलब प्रकाश का मतलब जब भी ये मामला सामने आता है आपका अभ्यर्थन निरस्त कर दिया जाएगा। यहाँ पर इस बात को कहा जा रहा है। आगे कहा जा रहा है कि अभ्यर्थियों को ऑनलाइन आवेदन करते समय सभी चरण, चाहे OTR हो, देखिए इसमें क्या क्या चरण है, इसी समय चरण पर भी हम लोग बात कर लेते हैं। इसमें सबसे पहले आपको OTR registration करना है, फिर उसका फाइनल सबमिशन करना है। OTR registration number पहले OTR कर लेना है, OTR complete होने के बाद उसी OTR number से आपको फॉर्म ऑनलाइन आवेदन करना है। फॉर्म को सबमिट करने के बाद आपको फीस भुगतान करनी, क्या करनी है, फीस भुगतान करनी, इसकी फीस पर भी हम चर्चा करते हैं। उसके बाद अर्हता से संबंधित, अर्हता माने योग्यता, योग्यता के मामले में इसमें जैसे स्नातक हैं, इस विद्यालय से, विश्वविद्यालय से हैं, कौन से हैं, स्नातक में BSc है, BA है, BBA है, BTech है, क्या है। और उसके साथ साथ आपके पास जैसे CCC की डिग्री है तो यहाँ डोएक का सर्टिफिकेट उसके बारे में है, संबंधित जो त्रुटि सुधार इत्यादि, माने अर्हता से संबंधित संशोधन, त्रुटि सुधार इत्यादि की सूचना सॉफ्ट और हार्ड कॉपी के रूप में भविष्य सूचना, माने जो भी सूचना आप उसमें दे रहे हैं वो आप हार्ड कॉपी और सॉफ्ट कॉपी दोनों सुरक्षित रखें, हो सकता है भविष्य में इसका आपका काम पड़े। ठीक है, सॉफ्ट कॉपी का मतलब जो आवेदन करते समय जो आपने किया उसका फॉर्म पूरा फिलअप और आपके पास जो डॉक्यूमेंट है उसकी ओरिजिनल कॉपी भी आपके पास होनी जरूरी है। आगे कह रहा है कि अभ्यर्थी को ऑनलाइन आवेदन की हार्ड कॉपी के साथ साथ ऑनलाइन आवेदन किए गए समस्त दावों को, मतलब सभी प्रमाण पत्र अपने पास सुरक्षित रखें। अब यहाँ पे OTR कैसे करना उसके बारे में दिया गया है। और दूसरी बात क्या रहा है कि ऑनलाइन आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों की आवश्यक सूचना, माने आप वेबसाइट पर जाकर क्या कर सकते हैं, ऑनलाइन आवेदन OTR, जिन्होंने OTR कर लिया है तो सीधा ऑनलाइन फॉर्म पे जाएंगे या सरकारी रिजल्ट पर जाकर आप क्लिक कर सकते हैं, या यहाँ पर आप जो डाटा है uppsc.up.in.nic पर जाकर आप आवेदन कर पाएंगे। यहाँ ऑनलाइन आवेदन करने की पूरी प्रक्रिया दिया है। इसमें तीन चरण आपको जाने हैं। इसमें ऑनलाइन आवेदन करने के लिए तीन प्रमुख चरणों, तीनों चरणों पर हम बात कर लेते हैं। पहला है यूजर इंस्ट्रक्शन आपके हैं, फिर जो एडवर्टीजमेंट है और अप्लाई करना है। इसके आधार पर अब यहाँ पे क्या है, यूजर इंस्ट्रक्शन क्या मतलब क्या क्या है, इसकी जानकारी इसको आप पूरा भर लीजिएगा, उसको पूरा पढ़ लीजिएगा, उसके बाद आपको अप्लाई करना है। यह काम आपके जरूरी हो। वैसे लमसम हम आपको पूरी चीजें एक बार में बता दे रहे हैं। अभ्यर्थी ऑनलाइन फॉर्म भरने से संबंधित दिशा निर्देश दिए गए हैं किसमें, यूजर इंस्ट्रक्शन में। यहाँ पे अभ्यर्थी इसमें जिस विज्ञापन को देखना चाहिए उसके सामने व्यू एडवर्टाइजमेंट पर क्लिक करके उस विज्ञापन को देख सकता है। और अब यहाँ पर है प्रथम चरण। अब यहाँ पे देखिए चरण पूरा है, पर चरण को मैं आपको पहले बता दे रहा हूँ। अप्लाई क्लिक करने परीक्षा के सापेक्ष जो यहाँ पर फॉर्म भरना है वो रजिस्ट्रेशन करने की पूरी प्रक्रिया है, ये आप कर लेंगे, अपने मोबाइल से भी कर सकते हैं और आप चाहें तो किसी भी साइबर कैफे से भी भरवा सकते हैं। अब यहाँ पर है पहला चरण हो गया आएगा, क्लिक करा, द्वितीय चरण के है, तृतीय चरण भी आपको पूरा करना है, वरना पेमेंट भी कर लेना है, नेट बैंकिंग जो भी हो। अब यहाँ पे चतुर्थ श्रेणी जो है वो आपको होम पेज आएगा और आवेदन शुल्क यहाँ पर अगर आवेदन शुल्क की बात करें तो यहाँ परीक्षा शुल्क 160 रुपया है, प्लस ऑनलाइन की जो प्रक्रिया होगी 25 रुपया है। और अनारक्षित वर्ग, कमजोर अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए यहाँ पे दिया गया है कुल 185 रुपया लगेगा। मतलब यहाँ पर अनारक्षित, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, AWS, general और OBC, मतलब यहाँ पे समझ लीजिएगा जनरल UR कह सकते हैं, EWS और OBC, इन सभी की जो सीमा है ये 160 प्लस 25 रुपए, मतलब 185 रुपए शुल्क है। ठीक है, अनुसूचित जाति जनजाति के लिए 70 रुपया प्लस 25 रुपए माने 95 रुपया फीस है। दिव्यांग के लिए नील है परीक्षा शुल्क, ऑनलाइन प्रक्रिया का केवल 25 रुपया शुल्क है। भूतपूर्व सैनिक के लिए 70 प्लस 25 95 रुपया है। ठीक है, तो ये अब हम लोगों ने देख लिया। चलिए, पूर्ण आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि समय अभ्यर्थी द्वारा ऑनलाइन एप्लीकेशन प्रक्रिया में पेमेंट करना अति आवश्यक है। माने जो डेट है उस डेट तक आपको ऑनलाइन फॉर्म भरने के साथ साथ पेमेंट करना भी जरूरी है। अब यहाँ से कुछ महत्वपूर्ण चीजें शुरू होती हैं, अब इसको ध्यान से पढ़ना और आपको समझना है। उत्तर प्रदेश सचिवालय, ध्यान से देखिएगा, उत्तर प्रदेश सचिवालय, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, उत्तर प्रदेश राजस्व परिषद में अपर निजी सचिव पद पर भर्ती है। तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग इस विज्ञापन के परिशिष्ट में उल्लेखित जिलों के विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर अपर सचिव परीक्षा 2023 का आयोजन करेंगे। ठीक है, और आयोग द्वारा अभ्यर्थियों की परीक्षा की तिथि तथा केंद्र की सूचना ई प्रवेश पत्र के माध्यम से अलग से दे दी जाएगी। अंतिम रूप से आवेदन प्राप्त की संख्या के आधार पर आयोग जिला केंद्रों की संख्या घटाई बढ़ाई जा सकती है। माने अभ्यर्थियों के आवेदन की संख्या के आधार पर जिलों में किन किन जिलों में परीक्षा होगी और किन सेंटरों पर होगी, जिलों की संख्या घटा बढ़ा सकते हैं और परीक्षा के सेंटरों की संख्या कम या ज्यादा कर सकते हैं। लेकिन अब यहाँ पर कितने पद हैं, तो मैंने शुरुआत में बताया था लगभग 400 पद, मुझे लगा 385 पद है, लेकिन वास्तव में 325 पद है, मतलब 328 पद है। कितने हैं? 328 पद, 328 पद है। और ये समय के साथ इन पदों को घटाया और बढ़ाया जा सकता है। आयोग ऐसा करते हुए कई बार आपने देखा है कि विज्ञापन होने के बाद, परीक्षा होने के बाद पद बढ़े कम नहीं हुए, तो हो सकता है 400 तक पद जा सकते हैं। और इनका वेतनमान अगर देखा जाए तो 47,600 से लेकर 1,51,100 रुपया तक है। मैट्रिक्स लेवल की अगर हम बात करें तो तो ये बहुत ही है, मतलब एक अच्छा वेतनमान है, मतलब एक अच्छा वेतनमान हम कह सकते हैं, क्योंकि एक तरह से ये पीसीएस लेवल का पद माना जाता है, लेकिन समकक्ष मतलब उससे पूरे समकक्ष तो नहीं कह सकते हम। अगर आरक्षण की बात करें तो आरक्षण का जो नियमावली है उसी के आधार पर होगी, क्योंकि ये काफी बड़ा तथ्य हो जाएगा आरक्षण को लेकर हम बात करेंगे तो। अब हम अन्य तथ्यों की तरफ चलते हैं, इसके और क्या क्या पैरामीटर्स हैं। अगर इन अन्य पैरामीटर की बात में चलेंगे तो यहाँ पे दिव्यांगजनों के लिए है और जो भी आरक्षण प्रावधान है वो यहाँ पर उसके बारे में पूरा पूरा जिक्र किया गया है। इसके लिए हम अलग से इस पर आवेदन के बाद बता दें, क्योंकि नहीं तो वीडियो काफी बड़ा हो जाएगा। अब यहाँ पर शैक्षिक अर्हता, अब शैक्षिक अर्हता आपके लिए जानना जरूरी है, क्योंकि शैक्षिक अर्हता बिना जाने आप कैसे फॉर्म भरने के साथ साथ तैयारी कैसे करेंगे। देखिए, अगर हम शैक्षिक अर्हता की बात करें तो आवेदन पत्र स्वीकार करने की अंतिम तिथि तक अभ्यर्थी को निर्धारित शैक्षिक अर्हता अवश्य आधारित करनी चाहिए। माने जो आवेदन करने की अंतिम तिथि है उस तिथि तक जो भी शैक्षिक अर्हता है वो आपके पास होनी चाहिए। ठीक है, वो इस पर हम देख लेते हैं क्या क्या, जिसका भी जिक्र आप ऑनलाइन फॉर्म भरते समय करेंगे। अब देखिए यहाँ पर एकदम चीजें साफ और स्पष्ट होने रही। अब पहला जो पद है आपके सामने, अपर निजी सचिव उत्तर प्रदेश सचिवालय, सचिवालय का पद है, विभाग का नाम है उत्तर प्रदेश सचिवालय, और ये कहां पर है, अपर निजी सचिव। यहाँ पर अगर हम बात करें तो कौन सा पद है, अपर निजी सचिव। इसके लिए अगर हम शैक्षिक योग्यता की बात करें, अभ्यर्थी के पास स्नातक की उपाधि होनी चाहिए, माने वो बीए हो, बीटेक हो, बीबीए हो, बीएससी हो, कॉमर्स से मतलब बीकॉम हो, तो इसमें आवेदन कर सकता है। साथ ही साथ उसके समकक्ष जो मैंने आपको बताया, हिंदी आसुलेख माने स्टोनो हो, शॉर्ट हैंड इसे हम कहते हैं, न्यूनतम 80 शब्द प्रति मिनट की गति से शॉर्ट हैंड लिखता हूं, और कंप्यूटर पर हिंदी टंकण में न्यूनतम 25 शब्द प्रति मिनट की दर से, माने टाइपिंग की जो गति हिंदी की है वो 25 शब्द प्रति मिनट हो और 80 शब्द प्रति मिनट जो है वो आपके पास टंकण स्टोनो होना चाहिए, माने शॉर्ट हैंड होना चाहिए। ठीक है, अब कंप्यूटर का ज्ञान होना आवश्यक है, मतलब इसके लिए CCC माने CCC भी होना जरूरी है। माने अगर आप अपर निजी सचिव के लिए, अगर अपर निजी सचिव के लिए आवेदन कर रहे हैं तो आपके पास स्नातक की डिग्री होनी चाहिए, उसके साथ CCC होना चाहिए, और आपके पास शॉर्ट हैंड के साथ साथ आपको 25 शब्द प्रति मिनट की दर से टाइपिंग आना आवश्यक है। अब दो बातें यहां जान लीजिए, अगर आपके CCC की डिग्री आपके पास है और आप स्नातक हैं तो आवेदन करके आप स्टेनोग्राफर की तैयारी शुरू कर दें, शॉर्ट हैंड और टाइपिंग की तैयारी शुरू कर सकते हैं, क्योंकि इसके लिए कोई निश्चित डेट और इसकी कोई डिग्री नहीं होती। लेकिन अगर आप CCC और ग्रेजुएट हैं आप आवेदन कर दें। ठीक है, डोएक लेवल, डोएक का जो है यहाँ पर मान्य है।
चलिए अब अगला है अपर निजी सचिव, ये भी उत्तर प्रदेश आयोग में है, ये भी लोक सेवा आयोग में है। ये लोक सेवा आयोग का पद है, माने ये लोक सेवा आयोग में ये पद है। यहाँ पर विधि द्वारा स्थापित, मतलब यहाँ पर भी आपके पास स्नातक की डिग्री होनी चाहिए। स्नातक मतलब मैंने शुरुआत में स्पष्ट कर दिया। हिंदी आशुलेख माने शॉर्ट हैंड हिंदी टाइपिंग आपके पास होनी चाहिए, शॉर्ट हैंड स्टोनो 80 शब्द प्रति मिनट और हिंदी टंकण 25 शब्द प्रति मिनट है। और इसके साथ साथ कंप्यूटर का ज्ञान होना जरूरी है। कंप्यूटर ज्ञान के बारे में बात करें तो DOEACC society द्वारा संचालित certificate course in computer CCC के लिए विहित पाठ्यक्रम, माने जो CCC का जो पाठ्यक्रम है उसकी आपके पास डिग्री होनी चाहिए। या माध्यमिक शिक्षा उत्तर प्रदेश द्वारा संचालित पाठ्यक्रम में सरकार द्वारा उसके समकक्ष प्राप्त कोई पाठ्यक्रम हो, जैसे इसमें अन्य बातें समान हो। अब है अपर निजी सचिव उत्तर प्रदेश राजस्व परिषद, इसमें भी वही है, आपके पास स्नातक की डिग्री होनी चाहिए और हिंदी स्टेनोग्राफर और 25 शब्द प्रति मिनट टंकण होनी चाहिए आपके पास और CCC की डिग्री होनी चाहिए। चलिए यहाँ तक आपके पास होगा अंग्रेजी आशुलेखन और अंग्रेजी टंकण का ज्ञान आवश्यक है। या अगर आपने माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश, आपने 10th में या 11th में अगर आपने कंप्यूटर रखा है, मतलब हाई स्कूल में अगर आपने कंप्यूटर ले रखा है तो वो भी उसके समकक्ष माना जाएगा, ऐसा यहाँ पे लिखा गया। वैसे इस वीडियो को बाद में हम एक स्पष्ट बता देंगे कि स्पष्ट इसका मतलब क्या है। तो यहाँ पर ऊपर हम लोगों की बात समझ में आ गई कि इसके लिए आपके पास सबसे पहले CCC हो, अगर आप स्नातक हो तो उसमें आवेदन कर सकते हैं। अच्छी पोस्ट मानी जाती है और ये एक बहुत ही अच्छी पोस्ट है, मतलब जितना आप समझ सकते हैं, अगर SDM समझ रहे हैं आप, उसके नीचे की अगर एक पोस्ट है, PCS के नीचे की अगर पोस्ट है, इसको मान सकते हैं और बहुत ही अच्छी पोस्ट है। और इसके बारे में आप समझ सकते हैं कि आप सचिवालय में हैं, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में है, उत्तर प्रदेश के देख रहे हैं यहाँ पे राजस्व परिषद में आप हैं, तो इस विभाग में आप रहेंगे। और इसके लिए आपके पास अगर ओ लेवल है, ग्रेजुएट है तो आवेदन कर सकते हैं। रही बात आपके पास शॉर्ट हैंड की और टाइपिंग की, तो आज से ही आप शुरू कर देंगे क्योंकि अभी परीक्षा होगी, उसके बाद परिणाम आएगा, तब आपके लिए अंतिम रूप दौर में ये बुलाया जाएगा। तब तक अगर आपने मेहनत कर दी तो आप ये सुधार पाएंगे। आगे हम अगर बात करें, इसमें अन्य तथ्यों पर बात करें, देखिए इसके लिए सारी बातें यहाँ पे लिखी गई, क्या क्या है प्रकरण है, किसी विभाग में क्या क्या सुनिश्चित किया जाता है और क्या क्या तकनीकी समस्या आ सकती है। अब इसमें जो Uttar Pradesh board of education Delhi secondary, यहाँ पर उनके जो आपके डिप्लोमा है CCC है, उनके बारे में आप उनकी अर्हता यहाँ पे तय की गई है। स्नातक BA है, BSc है, BTech है, MSc है, MBA है। कंप्यूटर एक विषय के रूप में अथवा एक सेमेस्टर के कंप्यूटर कोर्स निर्धारित करना अभ्यर्थी को भी चयन हेतु अर्ह माना गया है। तो यहाँ पर हम लोग आगे इसके बारे में सभी चीजें पढ़ लेंगे। अब अगला जो आपके सामने आता है महत्वपूर्ण चीज है पदों की संगत नियमावली। नियमावली की बात करें तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सारी नियमावली का जिक्र है, इसका आपको कोई मतलब नहीं है जानने का फिलहाल, अभी फिलहाल के लिए। आयु सीमा की बात करें तो 21 वर्ष की आयु पूरी कर चुके हैं, माने 1 जुलाई 2023 को जो 21 वर्ष की आयु पूरी कर चुके हैं वो आवेदन कर सकते हैं। अधिकतम आयु सीमा की बात करें 40 वर्ष, 40 वर्ष से अधिक आयु नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अर्थात अगर किसी व्यक्ति 2 जुलाई 1983 से पूर्व 1 जुलाई 2002 के बाद अगर नहीं होना चाहिए, माने वो अधिकतम उम्र सीमा की अगर हम बात करें तो 40 वर्ष, न्यूनतम उम्र सीमा 21 वर्ष तक अपने आवेदन कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो आयु सीमा में छूट भी है, जैसे अधिकतम आयु सीमा में छूट की बात करें, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग का अभ्यर्थी, उत्तर प्रदेश के खेलों में जो कुशल खिलाड़ी हैं वो राज्य की कर्मचारी, उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद के शिक्षक शिक्षकेतर कर्मचारियों, उत्तर प्रदेश के अनुदानित माध्यमिक विद्यालय में कार्यरत शिक्षक कर्मचारियों को अधिकतम आयु सीमा में 5 वर्ष की छूट होगी, ठीक है। इनके लिए 5 वर्ष की छूट, मतलब वो अधिकतम उम्र सीमा 45 वर्ष होगी। आगे अगर हम देखें अभ्यर्थियों के लिए महत्वपूर्ण निर्देश है, इस पर भी हम लोग आगे बात करें कैसे OTR करना है, क्या क्या है। अब यहाँ पर देखिए पत्राचार क्या क्या है, कैसे इसमें आवेदन करने की प्रक्रिया, अभ्यर्थन किस तरह निरस्त होगा, इस पर भी मैं एक सेपरेट वीडियो पूरा बना दूंगा, एक एक करके पूरी क्लियर कर दूंगा बातें। अगर आप इसमें वीडियो में कमेंट करेंगे नहीं, इसके बारे में संपूर्ण आपको जानकारी करनी है। अब देखिए यहाँ पे निगेटिव मार्किंग भी होनी है। यहाँ पर एक बात साफ समझ लीजिए, समय उत्तर पत्र, अगर उत्तर पत्र की बात करें, OMR की अगर हम बात करें, OMR पत्रक भरने में केवल काले बॉल पॉइंट पेन का प्रयोग करना है तो पहले से जानते हैं। उसमें क्या रहा है, अभ्यर्थी परीक्षा के समय उत्तर पत्र OMR sheet पर मांगी गई सूचना ठीक ठीक काला से भरेंगे, ये भी आप जानते हैं। OMR sheet कैसे भरना ये भी जानते हैं, उसमें ब्लड वाइटनर नहीं लगाना ये भी जानते हैं। अब OMR sheet के दो प्रति, एक मूल प्रति होगी और एक कैंडिडेट कॉपी होगी। मूल प्रति जमा होगी, कैंडिडेट कॉपी आप घर ले जाएंगे। परीक्षा जो होगी MCQ होगी, लेकिन इसमें सबसे बड़ी निगेटिव मार्किंग की व्यवस्था होगी, निगेटिव मार्किंग भी होगी। मतलब ये भी जान लेना कि इसमें नकारात्मक अंक है 1/3, 1/3 इसमें नकारात्मक अंक का प्रावधान किया गया। प्रत्येक प्रश्न के लिए 4 वैकल्पिक उत्तर है। उम्मीदवार द्वारा प्रत्येक प्रश्न के लिए दिए गए एक गलत उत्तर के लिए प्रश्न हेतु दिए गए अंक 1/3 1/3 काट ली जाएगी। इस पे एक से ज्यादा अगर उत्तर देंगे तो भी गलत माना जाएगा, उसको काट लिया जाएगा 1/3 के लिए। अब उसके अलावा अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अभ्यर्थियों की न्यूनतम दक्षता मानक 35% निर्धारित, अर्थात इन श्रेणियों के अभ्यर्थियों को यदि परीक्षा में 35% कम प्राप्त करते हैं तो चयन सूची में सम्मिलित नहीं किया जाएगा। इस प्रकार अन्य श्रेणी के अभ्यर्थियों के लिए 40% है। मतलब दो चीजें हैं, एक तो निगेटिव मार्किंग है और आपको कम से कम 40% अंक प्राप्त करना है पूरे पेपर में। अगर 40% से कम पाते हैं तो आप क्वालिफाई ही नहीं कर पाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि टंकण स्टेनोग्राफर आपका हो, मतलब, तो उस परीक्षा के लिए आपको 40% अंक लाने अनिवार्य है। अगर आप 40% अंक लेकर आते हैं तो आप अगले परीक्षा के लिए क्वालिफाई कर पाएंगे। तो यह दो बातें आपके लिए महत्वपूर्ण हो गई। और जो अनुसूचित जाति जनजाति के हैं, SC ST, अनुसूचित जाति जनजाति माने SC ST अभ्यर्थियों के लिए 35% है। तो ये हो गया मिनिमम चलिए, यहाँ पर है कि कोई प्रमाण पत्र फर्जी होता है तो क्या होगा, वो तो आप जानते ही हैं, फर्जी होने पर भी आप सीधे सीधे बाहर कर दिए जाएंगे। अब यहाँ पर आवेदन करने के बाद उसकी प्रिंट प्राप्त कर ले। यहाँ पे क्या रहा है कि महिला अभ्यर्थियों के मामले में पिता पक्ष से जो जाति प्रमाण पत्र होगा, महिला जो अभ्यर्थी होंगे उनके पिता पक्ष का जो जाति है वही मान्य होगा। चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं क्या आपके लिए है। अच्छा, यहाँ पे वही चीजें इंग्लिश में दे रहा है। अब मैं एक बार देख लेता हूँ उसमें सिलेबस का जो जिक्र है, ताकि हम इस पर सिलेबस की ही बात कर लें। ये प्रमाण पत्र है कैसे बनवाने हैं, इसकी PDF Telegram पर आपको मिल जाएगी। अब आइए हम इसकी सिलेबस की बात करते हैं जो आपके लिए महत्वपूर्ण था, सबसे महत्वपूर्ण यही था यहाँ पे। अब यहाँ पे जो परीक्षा होनी है पूरे सिलेबस की बात करें, अगर पूरे पाठ्यक्रम की अगर हम बात करें, ये पूरा पाठ्यक्रम 150 नंबर का। देखिए इसकी जो PDF है टेलीग्राम पर मिल जाएगी, मैं आपको यहाँ पे बता दूं। टेलीग्राम पर आप दुर्गेश सर सर्च करेंगे, E-Learning With Durgesh आएगा, उसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और इसकी जो संपूर्ण नोट्स है वो भी आप चाहें तो इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करके जीएस की संपूर्ण नोट्स यहाँ से आप प्राप्त कर सकते हैं E-Learning With Durgesh के माध्यम से। ये नोट्स PDF में भी उपलब्ध है। इसके बारे में जानते हैं परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम। पहला चरण इसमें क्या है, परीक्षा योजना 150 अंक होगा। जो परीक्षा जो होंगे वो कितने अंक होंगे, 150 अंक के होंगे। समय कितना है, 3 घंटा है। निगेटिव मार्किंग कितना है, 1/3 है। ठीक, कितना है, 1/3 है। आगे देखेंगे सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी और कंप्यूटर, मतलब इसमें 3 सेक्शन है परीक्षा होनी है। इसमें सामान्य ज्ञान है, सामान्य हिंदी है और कंप्यूटर। और 150 में ध्यान दीजिएगा, 150 में आपको 60 अंक लाने अनिवार्य है। अगर 60 से कम होते हैं तो आपकी कॉपी नहीं जचेगी। मतलब एकदम ये मान लीजिएगा इस पोस्ट के लिए आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण यह है कि 60 अंक को अर्जित करना, और 60 अंक से कम है तो आप इस रेस से बाहर जाने वाले हैं। ठीक, अब देखते हैं इसमें जो भी प्रश्न होंगे, सामान्य ज्ञान के जो प्रश्न होंगे ये MCQ होंगे, वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे। जीएस के प्रश्न, जीके के प्रश्न जो होंगे उनकी संख्या कितनी होगी, 50 होगी। कितनी होगी, 50 प्रश्न होने वाले हैं। आइए अब इनके सिलेबस की पूरी बात कर लेते हैं। हिंदी 50 होगी, कंप्यूटर 50 होगी। मतलब अगर हम बात करें यहाँ पे जो पहला सिलेबस है उसमें मैं यहाँ से फिर से इसका अगर मैं सिलेबस की बात करूं तो यहाँ पर जीएस जीके 50 प्रश्न, हिंदी 50 प्रश्न, कंप्यूटर 50 प्रश्न, ठीक है। यहाँ पे क्या हो गया, कंप्यूटर के 50, कुल 150 प्रश्न होंगे। ये सभी जो है ये एमसीक्यू होंगे और 40% अनिवार्य है, मान के चलिए कितना 40% आपको अंक लाने, 1/3 निगेटिव मार्किंग। मतलब अगर आपने मेहनत थोड़ी सी कर दी, यकीन मानिए आप एक अच्छे पोस्ट के लिए अपनी दावेदारी प्रस्तुत कर पाएंगे। अब यहाँ पे द्वितीय चरण क्या है, द्वितीय चरण भी देख लेते हैं। यहाँ पे द्वितीय चरण में आशुलिपि टेस्ट, कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट होगी। परीक्षा पूर्णांक यहाँ पे 100 नंबर का होगा, इसमें 1.5 घंटा होगा। आशुलिपि 75 नंबर का, कंप्यूटर की टाइपिंग 25 अंकों की होगी। दोनों चरणों की परीक्षा में न्यूनतम मानकों पर जो अभ्यर्थी सफल होंगे वही तृतीय चरण के लिए जाएंगे। इसके बाद ये दूसरा चरण है, दूसरे चरण में भी आपको 40% अंक लाने हैं, उसके बाद आप अगले चरण में जा पाएंगे। तृतीय चरण क्या है इसमें देख लेते हैं। इसमें क्या है, कंप्यूटर प्रैक्टिकल प्रश्न पत्र होंगे, इसमें 50 अंक होगा, 1 घंटा होगा। कंप्यूटर प्रैक्टिकल होगा, इसमें चयन 3 चरण परीक्षा के अंकों को जोड़कर श्रेष्ठता के आधार पर किया जाएगा, माने जो तीनों चरण होगी उसके आधार पर आपको किया जाएगा। अब हम इसके सिलेबस की तरफ चलते हैं, मतलब यहाँ पे इंटरव्यू नहीं होने वाला है। आपके कंप्यूटर के लिए प्रैक्टिकल जो होगा कंप्यूटर का वो 50 प्रश्न होंगे, 50 अंक होंगे, सॉरी 50 अंक होंगे और 1 घंटा समय होगा और 100 नंबर का आपका आशुलिपि माने स्टेनो जो होगा 75 नंबर का, टाइपिंग जो होगी वो 25 नंबर की होगी, माने 100 नंबर का होगा। 150 नंबर की प्रारंभिक परीक्षा होने जा रही। ठीक, अब यहाँ पर देखेंगे प्रथम चरण की परीक्षा सामान्य ज्ञान सामान्य हिंदी कंप्यूटर में क्या क्या सिलेबस है। सिलेबस में देख लीजिएगा जो 50 नंबर का जीएस जीके का सिलेबस है, इसमें शब्द संक्षेप है। क्या है? शब्द संक्षेप है। प्रसिद्ध पुस्तकें एवं लेखक, मतलब इन दोनों को मिला दिया जाए तो ये विविध का सिलेबस हो गया। क्या हो गया? विविध का सिलेबस। और ये विविध के सिलेबस आप चाहे तो प्रीवियस ईयर पेपर के साथ साथ लूसेंट के लास्ट में इसके बारे में दिया गया है, शब्द संक्षेप भी दिया गया है, प्रसिद्ध पुस्तकों लेखक। प्रसिद्ध पुस्तक लेखक की बात करें तो करंट अफेयर की पुस्तकों में मिल जाता है और आधुनिक भारत के इतिहास में भी आपको पढ़ने को मिल जाता है। ऐतिहासिक झरोखों में देखेंगे तो भी वहां आपको मिल जाएगा। उसके साथ साथ आपको ये तो होंगे विविध में, जहां पर आपको संत संक्षेप माने फुल फॉर्म एक तरह से कह सकते हैं, प्रसिद्ध पुस्तक और उनके लेखक। इतिहास में प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन आधुनिक भारत के संदर्भ में, माने तीनों इतिहास दिया गया है, माने प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन भारत के इतिहास और आधुनिक भारत के इतिहास भी यहाँ पे है। इसके साथ साथ अगर और आगे चले हम, सामान्य विज्ञान है, सामान्य विज्ञान है, भूगोल उत्तर प्रदेश भारत से संबंधित है। अगर भूगोल की बात करें तो भूगोल भारत का भूगोल है और उत्तर प्रदेश का भूगोल है। यहाँ पे भूगोल किसका है? उत्तर प्रदेश का भूगोल और भारत के भूगोल की बात की। भारत का संविधान है, खेल जगत, ये भी विविध के सेशन में आएगा, खेल जगत है। महत्वपूर्ण नगर, स्मारक एवं इमारतें भारत की उत्तर प्रदेश के संदर्भ में।
महत्वपूर्ण राष्ट्रीय और अंतरराष्ट्रीय घटनाएं, इसे हम करंट अफेयर के नाम से जानते हैं, ये चीज होगी। अंक गणित कक्षा 8 स्तर, माने सामान्य गणित होगी जो कक्षा 8 स्तर। और आप अगर थोड़ी सी मेहनत कर देंगे तो गणित ही काफी कल है कि 20 से 22 प्रश्न गणित के पूछे जाएंगे, और थोड़ा सा अगर दिमाग लगाएंगे तो गणित सारे आपके सही हो जाएंगे। और आपको 40% ही प्रश्न सही करने हैं अगली परीक्षा में जाने के लिए। अगर आप CCC हैं तो ये परीक्षा आपके लिए काफी आसान हो जाएगी अगले चरण में जाने के लिए। और अभी समय शॉर्ट हैंड आप सीख सकते हैं, मतलब ये एक काफी अच्छी पद मानी जाती है। मतलब पीसीएस उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग कराती, सोच लीजिए इस पद की गरिमा क्या होने वाली है। अगर हिंदी की बात करें, हिंदी में भी आप, क्योंकि आपको टोटल मिलाकर 60 नंबर लाने हैं, सबसे पहली बात तो ये समझ लीजिएगा। इसमें अपठित गद्यांश है, प्रश्नोत्तर अपठित गद्यांश है, तो गद्यांश के प्रश्न अमूमन आपके सही होंगे, 5 से 6 नंबर बड़े गद्यांश होंगे। पत्र एवं कार्यालय विभिन्न पत्रों का आलेखन होगा, मुहावरे लोकोक्ति उनका प्रयोग होगा, ये सब एमसीक्यू होगा। मुहावरे लोकोक्तियां ये भी सारे सवाल आपके सही हो जाएंगे। अनेक शब्दों का एक शब्द, वाक्यों का शुद्धिकरण, पर्यायवाची विलोम, शब्दों के अर्थ हिंदी से अंग्रेजी, अंग्रेजी से हिंदी में कक्षा 10 स्तर के होंगे। तो सामान्य हिंदी से भी सवाल होंगे। माने जितना बढ़िया स्कोर करेंगे, क्योंकि अंत में जो रिजल्ट बनने वाला, अंत में जो इसका जो टोटल मेरिट बनेगी वो इन तीनों के आधार पर बनेगी। तो जितना बढ़िया आप स्कोर करके जाएंगे आने वाले परीक्षा के लिए उतना ही आपके लिए आसान होने वाला है। एक कंप्यूटर की बात करें तो बेसिक नॉलेज है वर्किंग ऑफ विंडोज सिस्टम कैसे काम करता है, platform, desktop, laptop with plus like printer, scanner, microphone, मतलब इनपुट आउटपुट समझ लीजिएगा। इसका कहने मतलब क्या, इनपुट आउटपुट कंप्यूटर कैसे, बेसिक नॉलेज कंप्यूटर का आपके पास होना चाहिए। उसके बाद आपको वर्क माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पे Microsoft Word, Excel, PowerPoint, इस पर आपको कार्य करने का अनुभव होना चाहिए। मतलब कार्य करने का अनुभव तो आप अच्छे से कर पाएंगे क्योंकि अभी प्रैक्टिकल भी होने वाला है। और यूज वर्ल्ड वाइड, मतलब एक तरह से देखा इंटरनेट का प्रयोग कैसे किया जाए, जैसे रेलवे एयर रिजर्वेशन है, सर्च इंजन है लाइक गूगल इंफॉर्मेशन वेबसाइट है लाइक विकीपीडिया, इस सब का प्रयोग कैसे करेंगे। उसके बाद आपको ईमेल के बारे में जानकारी, sending with attachment, reading, saving, printing और मेंटेनिंग एड्रेस बुक, ये सब आपको पता होना चाहिए। वर्क नॉलेज आप प्रेजेंटेशन बनाने के लिए भी आपको आना चाहिए, जैसे पावर पॉइंट है, पीडीएफ हो गई, डिफरेंट स्टाइल पे भी एनिमेशन भी आपको आना चाहिए। अब द्वितीय चरण जो होने वाला है उसमें मैंने आपको बताया कि शॉर्ट हैंड होगा और उसके बाद टाइपिंग होने वाली है। कंप्यूटर टाइपिंग के लिए 25 अंक होंगे, केवल 5 मिनट के लिए होगा, ठीक है। और ये प्रति मिनट शब्द है, 75 अंक होगा, दोनों मिलाकर 1 घंटे मैंने ये आपको 50 मिनट मिलने वाले हैं। जो प्रैक्टिकल होगा कंप्यूटर का वो भी आपके लिए जानना जरूरी है कि भाई कंप्यूटर प्रैक्टिकल में क्या करेंगे। वही कि वर्किंग नॉलेज ईमेल का जो सेंडिंग है, सेंडिंग विद अटैचमेंट फाइल है, कैसे ईमेल करेंगे, सेव कैसे करेंगे, प्रिंट करेंगे कैसे करेंगे, मेंटेनिंग कैसे करेंगे, एड्रेस बुक क्या होगा। उसके बाद जो इंटरनेट का इस्तेमाल कैसे करना है, सर्च इंजन का इस्तेमाल कैसे करना है, विकिपीडिया का इस्तेमाल कैसे करना, ये आपको करके दिखाना है। साथ ही साथ आपको हैंड जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है उससे चला के दिखाना है, काम करके दिखाना है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पे आप काम कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं। फिर उसके बाद वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, इस पे आप डॉक्यूमेंट राइटिंग हो गया, मेल करना हो गया, तो फिर ये सारी चीज़ें आपको आनी चाहिए। पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन हो गया। वैसे कुछ चीज़ें इसमें मुझे भी आती हैं, लेकिन मैं CCC कभी नहीं किया, तो बड़ा पछतावा हो रहा है इस फॉर्म को देखकर, काश CCC किया था। अच्छी पोस्ट है अपर निजी सचिव के लिए, बहुत अच्छी पोस्ट मानी जाती है और इसके पेपर का पैटर्न भी बहुत बढ़िया मजेदार है और आप थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे तो आप इसे बहुत आसानी से कर पाएंगे। मतलब ये समझिएगा कि पीसीएस लेवल का पद है, और लेकिन अगर पावर की बात की जाए तो ये पावर पीसीएस लेवल की काफी ज्यादा, क्योंकि निजी सचिव होते हैं, अपर निजी सचिव ये मंत्रियों के होते हैं, बड़े बड़े आईएएस ऑफिसर्स के होते हैं, ये सचिव उनके होते हैं जो बड़े ऑफिसर्स होते हैं। मतलब एक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो डीएम होते हैं उनसे के भी प्रमोटेड जो होते हैं उनके निजी सचिव हैं। तो ये एक बड़ा पावर, मगर जैसे जो लोक सेवा आयोग में है, सोचिए लोक सेवा आयोग के जो बड़ी कमेटियां हैं, जो बड़े सदस्य होते हैं उनके सचिव बनेंगे ये, तो सोचिए उनके अंदर में कितनी चीजें आएंगी। चाहे राजस्व परिषद की बात की जाए, चाहे लोक सेवा आयोग के साथ साथ चाहे हम सचिवालय की बात करें, तो तीन जगह ही पोस्ट ही आती है ये, राजस्व में आती है, लोक सेवा आयोग में आती है और सचिवालय में आती है। और तीनों जगह आप जानते हैं बड़े बड़े अधिकारियों के ही सचिव रहेंगे आप। मतलब यूं समझिए, मतलब मैं कैसा आपको समझाऊं आप समझ सकते हैं, ये बहुत ही बढ़िया पोस्ट है। और वैसे इसके अलावा जो भी चीजें होंगी मैं इसके बारे में डिस्कस कर लूंगा आपके सामने। अगर आप इसके मन में कोई प्रश्न कोई सवाल हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। लेकिन एक चीज ध्यान रहे कि आप लोग इस वीडियो को अपने सभी साथी मित्रों को शेयर करिएगा। अगर कोई चीज समझ में ना आ रही है तब पूछ लीजिएगा, हम आपको एक बार नहीं कई बार की बताने का प्रयास करेंगे। और आप अगर CCC हैं तो आप इसमें आवेदन जरूर करिएगा। इसकी पूरी PDF हमने टेलीग्राम पर डाल दी है। इसमें आपको जीएस की पूरी नोट्स E-Learning with Durgesh की मिल जाएगी। हिंदी की प्रैक्टिस के लिए आप हिंदी के लिए प्रैक्टिस कर सकते हैं। बाकी किस कर रहा है उस पर अगर आप कमेंट करेंगे मैं इस पर सेपरेट वीडियो बना दूंगा, पूरा क्रमवार इसके विषय को लेकर, इसके सिलेबस को लेकर डिस्कस करके कि हिस्ट्री में पूरा पूरा क्या पढ़ना है, क्या क्या चीजें आपके लिए महत्वपूर्ण है। क्योंकि सिलेबस देता थोड़ा, लेकिन प्रश्न जो आते हैं थोड़ा सा बाहर से आते हैं, आउट ऑफ सिलेबस हो जाता है। तो सिलेबस कितना कवर करना और आउट ऑफ सिलेबस कितना जाना है, इन सभी पर हम पूरा लेक्चर आपके लिए लेकर आएंगे, कंबाइंड लेक्चर लेकर। मेरे द्वारा निःशुल्क क्लासेज भी होंगी, लेकिन आप जो E-Learning with Durgesh notes है वो आपको E-Learning with Durgesh से ही लेनी पड़ेगी। मुझे जब भी समय मिलेगा मैं आपके लिए निःशुल्क सीरीज लेकर आता रहूंगा। तो यहाँ पर अगर आप चाहें तो टेलीग्राम पर आप जुड़ सकते हैं और E-Learning with Durgesh office number पर कॉल या व्हाट्सएप करके आप जानकारी ले सकते हैं नोट से संबंधित। ठीक है, यहाँ पर जीएस के नोट्स आपको मिल जाएंगे केवल केवल। और अगर आप चाहते हैं कि नहीं आप इसके लिए और बेहतर कर पाए तो आप टेलीग्राम पर जुड़े रहें, जहाँ पर डेली क्लासेज में हम आपकी ले लेंगे। कंप्यूटर में भी आप थोड़ा सा अगर मेहनत करेंगे तो कंप्यूटर में ही बेसिक नॉलेज के लिए बेहतर स्कोर कर पाएंगे आप। ठीक है, तो यहाँ पर सभी क्लासेज आप चाहे तो पढ़ सकते हैं, वैसे आपकी मर्जी है। वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा, लाइक नहीं किया तो लाइक करिएगा। कोई मन में सवाल, कोई मन में अगर प्रश्न हो तो वीडियो में कमेंट करिएगा। हम इसकी और विधिवत बड़ी वीडियो लेकर आएंगे जहाँ पे पूरे सिलेबस का पोस्टमार्टम करके दिखा देंगे कि भैया अभी आपको क्या क्या पढ़ना है, क्या क्या नहीं पढ़ना है, कहाँ कहाँ से पढ़ना है। ठीक, अलग अलग इसकी हिंदी की सिलेबस अलग लेकर आएंगे और कहाँ कहाँ से प्रश्न है। इसके लिए प्रीवियस ईयर पेपर खूब अच्छे से पढ़ लीजिएगा। लोक सेवा आयोग के जितने भी पेपर हो, खासकर पीसीएस के पेपर जहाँ पे ऑब्जेक्टिव थे, जो भी मुख्य परीक्षा में भी पहले ऑब्जेक्टिव आता था उसको पढ़ लीजिएगा। और साथ ही साथ प्रीलिम्स के जो पेपर है उसके सिलेबस में जो जो आता है उसकी हिस्ट्री एक तरह से पढ़ लीजिएगा। उसके लिए घटना चक्र किताबें बेस्ट हिस्ट्री के लिए घटना चक्र पढ़ लीजिएगा, ज्योग्राफी के लिए इंडियन ज्योग्राफी आपको पढ़ना है और यूपी की ज्योग्राफी पढ़नी है। वर्ल्ड की ज्योग्राफी नहीं पढ़नी, लेकिन फिर भी एक नजर से आप इसे देख लेंगे तो ज्यादा सही होगा। गणित कक्षा 8 स्तर कह रहे हो 10 मान के चलिएगा, इसमें चक्रवृद्धि ब्याज आएगी, ब्याज आएगी और सामान्य जो है साधारण ब्याज आएंगे, भिन्न से सवाल रहेंगे और मेंसुरेशन के सवाल रहेंगे, क्योंकि और सांख्यिकी से सवाल रहेंगे, पाई चार्ट रहेंगे, वेन आरेख रहेगा, डायग्राम रहेगा, क्योंकि 8 तक का जो लेवल दिया 10 तक मान के चलते हैं। मतलब गणित एक मजेदार गणित रहेगी, मतलब जिसे आप आसानी से कर सकते हैं अगर आपने थोड़ी सी मेहनत की होगी। साथ ही बेसिक कंप्यूटर अगर CCC आपने ईमानदारी से किया होगा तो आप इसे कर पाएंगे। बेसिक कंप्यूटर आएगा और कंप्यूटर के लिए 15 दिन अगर आपने पढ़ लिया तो 50 नंबर कंप्यूटर बढ़िया स्कोर कर पाएंगे। बाकी जो प्रैक्टिकल है आज के टाइम अगर आप वो एंड्रॉइड फोन यूज कर रहे हैं तो कर पाएंगे, कैसे मेल सेंड करना है, कैसे मेल एक्सेस करना है, अटैच कैसे फाइल करनी है, टाइप कैसे करना होता है, और आपको एनिमेटेड वीडियो कैसे बनानी होगी, PDF कैसे बनाना होता है, कैसे टाइपिंग करना होता है, MS Excel कैसे काम करता है, वर्ड पे कैसे काम करते हैं। ये 4 से 5 दिन आप अगर सिस्टम पे काम कर लेंगे तो आपके हाथ बढ़ जाएंगे। इसके बारे में जानकारी भी आपके पास अच्छी खासी, क्योंकि भी आपको मार्क्स मिलते हैं और अच्छे मार्क्स आप अर्जित कर पाएंगे। और ये सोच के लेके इतना जो काम करता है उसकी वो पढ़ने में कितना होगा, पढ़ने वाला इसमें कितना होगा। तो आपके पास 1 महीने तक आवेदन किया जाएगा, 1 महीने में आप अपनी अच्छी तैयारी कर सकते हैं। इसलिए हमेशा कहते हैं आप तैयारी हमेशा करते रहिए, क्योंकि तैयारी एक दिन में नहीं होती, भर्ती कभी भी बीच बीच में आती रहती है। तो अगर आप CCC हो तो ये मौका मत खोइएगा और ये आपके लिए बढ़िया सुनहरा मौका है। और मैं दुर्भाग्यशाली हूँ, मैंने CCC का फॉर्म नहीं भरा, कभी CCC नहीं किया, लेकिन अब लग रहा है कि इस तरह से अगर फॉर्म आते रहेंगे मुझे भी CCC करके रखना चाहिए। अगर आपके पास CCC है तो आवेदन करना इसे ना भूलिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो सेशन के साथ। अगर आपका कोई सवाल वीडियो में कमेंट करिएगा, वीडियो अगर फेसबुक पे देख रहे हैं पेज को फॉलो करिएगा, लाइक करिएगा। मुझे जब भी समय मिलता है एज ए गेस्ट के रूप में E-Learning with Durgesh के माध्यम से मैं अपने लेक्चर्स आप तक पहुंचाता रहता हूँ। जीएस में इसकी हिस्ट्री मैं आपकी पूरी करा दूंगा, ये मेरी गारंटी है। और आप थोड़ा सा साथ बनाए रखेंगे तो इसकी हिस्ट्री भी मजा आ जाएगी। और इसमें भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन भी जो इसके सिलेबस में कुछ सिलेबस में हिडन होता है उसको भी हम लोग उभार कर आपके लिए बाहर लेकर आएंगे। फिलहाल आपका कोई सवाल प्रश्न हो तो यहाँ पे पूछ सकते हैं, E-Learning with Durgesh Instagram पे अपने सवाल पूछ सकते हैं। Thank you. Share करेगा वीडियो को अपने सभी मित्रों को जो ग्रेजुएट और CCC है। Thank you, जय हिंद।